अभी कुछ दिनों से मैं आपकी क्लासेस वगैरह नहीं ले पा रहा हूँ क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, प्लेटलेट प्लेटलेट्स वगैरह डाउन है, थोड़ा लिवर में इन्फेक्शन है, तो उसकी वजह से फीवर है काफ़ी, तो रेस्ट और दवाइयाँ ही चल रही हैं, तो दवाइयाँ बहुत ज़्यादा हैवी हैं, नींद आती है बहुत ज़्यादा। तो बीच में ये रिजल्ट का तो आप सभी को बहुत ज़्यादा बेसब्री से इंतजार है। उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल साठ हज़ार दो सौ चवालीस भर्ती के रिजल्ट का बहुत ही ज़्यादा शिद्दत से आप लोग इंतजार कर रहे हैं, पूरा यूट्यूब इंतजार कर रहा है, सारे टीचर सब परेशान हैं कि भाई रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा था कि भाई भर्ती बोर्ड किसी भी तरह दिवाली से पहले रिजल्ट जारी करे। आज तारीख हो गई बच्चा, आप सभी जानते हैं सत्ताईस, सत्ताईस ही तारीख है ना आज, अट्ठाईस उनतीस, हाँ आज तारीख हो गई है सत्ताईस, और सत्ताईस तारीख तक भी कोई उम्मीद नहीं है कि भाई कहीं से रिजल्ट की कोई भर्ती बोर्ड की तरफ से, किन्हीं अखबारों की तरफ से, वो तो वहां तो उन्होंने अपने लाइव लिंक बना रखे अखबार इत्यादि ने, लेकिन और कोई उम्मीद सी नहीं है। तो ये एक छोटा सा नोटिस वायरल हो रहा है जो छब्बीस दस दो हजार चौबीस का है। कब का है? छब्बीस अक्टूबर दो हजार चौबीस का। तो आज सत्ताईस तारीख है, इसमें क्या है, ये पीएससी को भेजा गया, उसमें कहा गया है उप पुलिस महानिरीक्षक प्रशिक्षण ट्रेनिंग वाले जो उत्तर प्रदेश लखनऊ के पूर्व सपत्र संख्या द्वारा अवगत कराना है कि लगभग, देखो ये तुम्हें दिखेगा ऐसे क्योंकि ये बहुत छोटा छोटा है, तो मैं तो इसको बस पढ़ के बता दूंगा। आरक्षियों की भर्ती, इसमें भर्ती में शीघ्र प्रशिक्षण केंद्रों में आधारभूत प्रशिक्षण कराया जाना होगा। इस कोर्स हेतु मुख्य आरक्षी को आईटीआई कोर्स कराया जाना प्रस्तावित है। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि प्रत्येक दल से कुल दो मुख्य आरक्षी आरक्षी के नामांकन जो निम्न अर्हताएं पूरी करते हो उन्हें 28 अक्टूबर सुबह 10 बजे तक प्रत्येक दशा में वाहिनी कार्यालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, जिससे कि 28 अक्टूबर 2024 समय 10 बजे के बाद प्राप्त प्रार्थना पत्रों पर विचार नहीं किया जाएगा। इसमें कि एक जुलाई 2025 को अधिकतम आयु 40 से अधिक ना हो, विगत पांच वर्षों में सभी दंड किसी प्रकार का दंड न दिया गया हो, सत्यनिष्ठ प्रमाण पत्र ने रोकी गई हो, प्रतिकूल मंतव्य प्रदान न किया गया हो। यह सब कुछ कहने का अर्थ क्या है कि अभी तो जो ट्रेनिंग कराएंगे उन आईटीआई जो ट्रेनिंग कराने वालों की होती है, कोर्स होता है पीटीआई जिन्हें आप लोग कह देते हैं, वो कोर्स से संबंधित ये एक नोटिस वायरल हो रहा है। लेकिन अभी जब हम लोग रिजल्ट की बात आते हैं तो मैं आपको कई बार पहले भी कह चुका था, ट्विटर से भी मैंने बोला, बीच में भी मैंने कई बार इससे पहले जब शुरुआत में एक वीडियो बनाई थी रिजल्ट को लेके, जब इनका ये आया था कि भाई कब रिजल्ट आ सकता है, तो मैंने कहा भाई देखो, एक होता है कि सबसे पहले उत्तर कुंजी आती है, आंसर की ये कम से कम पंद्रह दिन बाद लेकर आए, आंसर की आती है जो पहले इकतालीस पांच सौ बीस और उनचास पांच सौ अड़सठ में, इकतालीस पांच सौ बीस उनचास पांच सौ अड़सठ में जेल वार्डर में जो इन्होंने तरीका अपनाया या जो रे, रेडियो ऑपरेटर में इन्होंने तरीका अपनाया था, उस तरीके के अनुसार रिवाइज्ड आंसर की आती है, उसके अनुसार रिवाइज्ड आंसर की आती है, रिवाइज्ड आंसर की ना आई या आए, अंत में फाइनल आंसर की आती है और उसके बाद में फिर RESULT आता है। तो मेरा ये था कि भाई अगर ये 15 अक्टूबर तक किसी तरह रिवाइज्ड आंसर की दे देते हैं और ये अक्टूबर दीपावली से पहले, ये दिवाली से पहले ये फाइनल आंसर की दे देते हैं, तब जाके आप ये कह सकते हैं कि RESULT ये नवंबर में कहीं निकाल पाएँगे। लेकिन सभी लोग, मुख्यमंत्री जी ने इतने शिद्दत से, इतने ज्यादा भरोसे से कहा, तो सबको ये था कि हाँ भाई RESULT अच्छी बात है, अगर अक्टूबर में आ जाए, पहले आ जाए। पर आज 27 अक्टूबर हो गई, अब ये समझ में नहीं आ रहा कि RESULT कब आएगा, क्योंकि 28, 29, 30 तीन दिन बचे हैं इस महीने में। 31 की तो दिवाली है, बहुत जगह जो बड़ी दीपावली है वो 31 तारीख की मनाई जा रही है। तीन चार दिन की छुट्टी, ऐसा नहीं है कि सरकार पर कोई रोक है, सरकार छुट्टियों में RESULT जारी नहीं कर सकती, सरकार छुट्टियों में भी RESULT जारी कर सकती है। परंतु तुम बताओ क्या किया जाए, तुम्हारी समझ में है कोई ऐसी चीज जिससे मुख्यमंत्री जी तक बात पहुँच सके कि भी RESULT आपने कहा था आपकी बात झूठी हो जाएगी मुख्यमंत्री जी, भर्ती बोर्ड को कार्रवाई नहीं कर रहा। मैं तुम सब लोगों के कमेंट पढ़ना चाह रहा हूँ, तुम सब लोग मुझे बताओ क्या तुम्हारे पास ऐसा कोई ब्रह्मास्त्र है जिससे चलाकर हम लोग RESULT के बारे में सूचना प्राप्त कर सकें, क्योंकि भर्ती बोर्ड तो ऐसे हो गया है जैसे कुंभकर्ण हो, उसको कतई भी नहीं है कि 35-40 लाख बच्चे उत्तर प्रदेश के दर दर भटक रहे हैं, इतने परेशान हैं, इतने व्यथित हैं कि भाई हमारा RESULT कब आएगा। या तो आप कहते नहीं, आप कह देते थे भाई हम तो आपको तब देंगे तो कोई इतनी टेंशन नहीं थी। आप कह रहे हैं जी अक्टूबर, तो क्या करें? ट्विटर, ट्विटर आप लोग कह रहे हैं, ट्विटर एक अच्छी चीज है, ट्विटर का भी और कुछ बताओ कोई ऐसी चीज जिसको तुम लोग कर पाए। अब तुम्हें ट्विटर कैंपेन कर लेते हैं तो ट्विटर कैंपेन कब का कर लो बताओ तुम लोग, तुम ही लोग कह दो। 28 से 29 का कर लें, परसों का, कल का और वेट कर लेते हैं मंगल का। लेकिन फिर तुम सब लोगों को ट्विटर कैंपेन में शामिल होना होगा। परसों का रख लेते हैं अगर तुम लोग ट्विटर कैंपेन की बात कर रहे हो तो लो, मैं तो तुम्हारे साथ हमेशा, मैं तो कभी पीछे हटा नहीं। तुम लोग दो चार उल्टा सीधा भी बोल देते हो तो भी तुम्हें माफ करते चलते हैं कि चलो बालक हो, बच्चे हो तुम लोग, अभी इतनी बुद्धि होती तो कोई बात ही क्या थी, बुद्धि से पैदल हो अभी, चलो कोई बात नहीं, और पैदल आदमी की क्या ही बुरी बात मानना। चलो ट्विटर कैंपेन कर लेते हैं। बोले गुरुजी ये बताओ हमारे RESULT की कह रहे हो या हमें सुना रहे हो? ट्विटर कैंपेन रख लें 29 अक्टूबर, 29 अक्टूबर मंगलवार, बोलो 29 अक्टूबर मंगलवार सुबह 9 बजे से, और इसका लो हैशटैग भी कर लेते हैं, हैशटैग भी कर लेते हैं, लो हैशटैग कर लेते हैं UP ये कर देना underscore constable underscore result सबसे मस्त रहेगा, इसी में सब कुछ पता चल जाएगा बच्चे किसके लिए परेशान है। है यूपी है ये अंडरस्कोर कांस्टेबल अंडरस्कोर RESULT बहुत बढ़िया है। सब लोग, कितने लोग हैं जो इस ट्विटर कैंपेन में, सभी लोग इस बार वीडियो को शेयर करके बता दो सबको। सब लोग हैशटैग जिसको बनाना आता है, जिसको छोटी मोटी वो बनानी आती है, क्या बोलते हैं, पोस्टर वगैरह जिस पर ये हैशटैग बनाए जाते हैं। अगर कल का वेट कर लेते हैं और परसों अगर ट्विटर कैंपेन बड़ी हो जाती है, 35-40 लाख बच्चे, 5-6 लाख ट्वीट भी हो जाते हैं, तो भर्ती बोर्ड मुख्यमंत्री जी तक बात पहुँच जाएगी। तब भी दो दिन है अक्टूबर में, 30-31, हो सकता है कुछ RESULT के बारे में सूचना आ जाए। नहीं तो मैं तुम्हें फिर बता रहा हूँ, ये उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश के यही बोर्ड आयोग है, यही मुख्यमंत्री है, यही सरकार है। पिछले सालों में कितने RESULT जारी हुए और किस किस तरह से हुए, सबसे ज्यादा तुम बेहतर तरीके से जानते हो। जहाँ भर्तियाँ लाने के लिए आंदोलन, एज में छूट के लिए आंदोलन, भर्ती आ गई तो उसकी परीक्षा के लिए आंदोलन, परीक्षा हो जाए तो RESULT के लिए आंदोलन, RESULT आ जाए तो ज्वाइनिंग के लिए आंदोलन, ज्वाइनिंग हो जाए तो कोर्ट में जाए तो कोर्ट से वापस कराने के लिए आंदोलन। ढाई सौ आंदोलन करने पड़ते तब एक बेरोजगार गरीब युवा को एक छोटी मोटी 20, 25, 30 हजार रुपए सैलरी की नौकरी मिलती है। ये वो उत्तर प्रदेश है। तो अगर आप में से लग रहा हो कि घर पर बैठकर आप और मुख्यमंत्री जी की बात पर भरोसा करके और कुछ कुछ नहीं है, रोज सरकार का काम है, रोज नेताओं का काम होता है, सुबह झूठ बोलो, शाम को झूठ बोलो और झूठ बोल के भूल जाओ। फिर आप जैसे युवाओं को याद दिलानी पड़ती है कि मुख्यमंत्री जी आपने भी पंद्रह दिन पहले ये बोला था, क्या आपको याद है? मेरी बात समझ रहे हैं? तो यूपी कांस्टेबल RESULT जितने भी स्टूडेंट हैं, ये परसों उनतीस अक्टूबर मंगलवार सुबह नौ बजे शुरू हो जाओ। मुख्यमंत्री जी को, उत्तर प्रदेश सरकार को, भर्ती बोर्ड को, जो भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष महोदय हैं डीजी राजीव कृष्णा सर, सबको ईमानदारी से टैग करके ये सब एक बार सब लिख दो कि हाँ सर, एक बार सब लिख दो यूपी कांस्टेबल RESULT एक तरफ से, सारे के सारे एक तरफ से लिख दो यूपी कांस्टेबल RESULT एक तरफ से। फिर एक चीज और आप सभी को महत्वपूर्ण बताऊँ, ऐसे आपके बहुत सारे साथी होंगे जो इस बार नई भर्ती में यूपी कांस्टेबल में पहली बार देंगे, या ऐसे साथी होंगे जो इस बार दिए लेकिन उनके उतना अच्छा स्कोर नहीं, उनको समझ में आ रहा है कि हमारे स्कोर मेहनत में कहीं थोड़ी बहुत कमी थी, कुछ का तो अच्छा स्कोर होगा, वो तो कोई बात नहीं, पार निकल जाएगा। तो मैं ये मैं ये कहूँगा आप सभी से कि आप अपनी अगर लक्ष्य को बना रखा है तो आप अपनी अगली तैयारी आरंभ कर दीजिए। जैसे कि अगर आप पांच से छह महीने बढ़िया से देते हैं बिल्कुल रेगुलर, उसमें से कुछ समय भर्ती आने से पहले दे देते हैं, तो आपके पास एक बाकियों से थोड़ा सा बेस्ट परफॉर्मेंस करने का मौका रहता है। उसके लिए आज 27 अक्टूबर रात 12 बजे तक जो हमारी exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन पर सम्मान बैच हमने मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में निकाल रखा है और पुराने बच्चों के लिए तीन सौ निन्यानवे, सौ रुपए की और छूट है। इस पर रात 12 बजे तक है, तो इसका लाभ जरूर उठाना। बाकी सभी साथी 29 अक्टूबर मंगलवार सुबह अब सभी लोग इस RESULT, क्योंकि इसके बिना मैं इसको इससे बच रहा था, मैं इतने दिनों से कभी-कभी कोई इवेंट करता था ना, मैं ट्विटर चला रहा हूं पिछले कई दिनों से, क्योंकि कभी-कभी तुम लोगों की जो बातें हैं ना वो बहुत चुभ जाती हैं, तो मैं लगता है सब कुछ बंदा, तो मैं सोचा क्यों ही फिर, तो मैं बच रहा था। मैंने एक बार सोचा कि चलो इस बार मुख्यमंत्री जी पर भरोसा करते हैं आंख बंद करके, इस बार सरकार पर भरोसा करते हैं आंख बंद करके। लोग कहते हैं जी सरकार की आप रोज बुराई करते हो, मैं आज इस बार भरोसा कर देते हैं ना, हम ट्विटर पे कुछ लिखेंगे ना कहीं, देखते ही सरकार अपनी बात पर कितना राजी होती है, RESULT जारी करती है नहीं करती। तो भरोसा आज 27 तारीख तक तो पूरा हुआ नहीं है और मुझे नहीं लग रहा कि ऐसे भी आंख बंद करके भरोसा करेंगे तो 31 तारीख भी आ जाएगी, ये नहीं देंगे RESULT नवंबर में भी। बिना यहां एक बार अपनी आवाज उठाए कुछ नहीं होने वाला। ना तो भर्ती आई थी ना एग्जाम हुए, जब रद्द, रद्द पेपर इतना भारी लीक हुआ तब भी नहीं मान रहे थे, मुश्किल मुश्किल रद्द करवाया, रद्द किया सरकार ने, उसके बाद में री एग्जाम के लिए कितना ज्यादा तबाही करनी पड़ी, कितनी सारी ट्विटर कैंपेन। तो मैं समझ गया था कि बिना RESULT के भी, बिना ट्विटर कैंपेन या किसी के RESULT ये देने वाले नहीं है, इतने अच्छे लोग नहीं है। तो परसों सब लोग एक बार में सुन लो, सब लोग बार बार नहीं, क्योंकि एक ही बार अच्छी ट्विटर कैंपेन होती है, बार बार नहीं होती। अगर एक बार तुम सब लोग ताकत लगा दोगे, एक बार तुम सब लोग सौ सौ दो सौ दो सौ ट्वीट कर दोगे कि भाई हमने इतना टाइम इंतजार किया है, और सब लोगों की छुट्टी पड़ जाएंगी 29 को, तो मुझे लग रहा है पढ़ाई लिखाई की, दीपावली की, तो तुम सब लोग अपनी पूरी क्षमता के साथ जब 100 200 500 ट्वीट करोगे तो मुझे नहीं लगता कि सरकार आपकी बात नहीं सुनेगी, सरकार आपसे कोई जवाब नहीं देगी, क्योंकि उपचुनाव है नवंबर में, समझ रहे मेरी बात, वोट पड़ेंगे ना 9 सीट पर उत्तर प्रदेश में, तो सरकार को ये सब देखना है कि भाई अगर हमने अभी एक कोई महीने बाद पहले बोली, हम वही बात पूरी नहीं कर पा रहे, तो हम लोग इतने ज्यादा जो लोगों को वादे करते हैं वो कैसे पूरे करेंगे। तो कोशिश करना कि तुम सब लोग शामिल हो, अपने लाइब्रेरी, अपने दौड़ने वाले ग्रुप, अपने गांव के ग्रुप, जो अपने युवा संगठन आपके होते हैं, जो, जो भी जहां भी आप जुड़े हुए हैं, सब जगह बता दीजिए। 29 अक्टूबर मंगलवार सुबह 9 बजे से यूपी कांस्टेबल RESULT कैपिटल में सब कुछ अंडरस्कोर लगाना भूलना मत। माननीय मुख्यमंत्री जी, उत्तर प्रदेश सरकार, सबको टैग करते हुए, तो एक सांस में क्या सब लोग आवाज दो और लिख दो हम एक हैं, सब लोग साथ हैं इसमें।
अरे बेटा, RESULT थोड़ी सी प्रयास करोगे तो भगवान की कृपा से आ जाए तो तुम ही सबका तो दीपावली मनेगी बढ़िया। तीन गुना एक लाख अस्सी हजार बच्चे बुलाए जाएँगे। एक लाख अस्सी हजार बच्चे बुलाकर उनमें से डीवीपीएचटी होगा, जो क्वालिफाई करेंगे उनकी दौड़ होगी, दौड़ के बाद में आप ट्रेनिंग पर जाओगे। समझे मेरी बात? तो ये सब कुछ करने के लिए पूरी तनख्वाह मिलेगी आपको, कुछ तो करना पड़ेगा। फिर दूसरी चीज, जो साथी सम्मान से जुड़ना चाहें, जो भी आपके घर पड़ोस रिश्तेदार छोटा भाई बहन दीदी जो भी है कि हाँ भाई इनका स्कोर कम है या इनको पांच छह महीने पढ़ाना चाहिए, तो आपने देखा था पेपर कैसे आता है, कैसे पढ़ाते हैं सब कुछ, इस बार और बेहतर तरीके से लेंगे। कोशिश कीजिए कि आज रात तक आप लोग सम्मान से जरूर जुड़ें। बाकी आप सभी के लिए बहुत सारी शुभकामनाएँ। कल भी मैं वीडियो बना दूँगा कैसे ट्वीट करना है। उनतीस अक्टूबर मंगलवार सुबह नौ बजे सभी साथी ट्विटर कैंपेन से जरूर जुड़ें अपने RESULT के लिए, यूपी कांस्टेबल साठ हजार दो सौ चवालीस भर्ती के RESULT के लिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।